हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का बेनिफिट क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करें तो आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो, ठीक है, उससे आपको ये चीज़ समझ में आता है कि किसी भी क्वेश्चन का एग्जाम में पूछे जाने का पैटर्न क्या है, what is the pattern of that question, ये समझ में आ जाता है। अगर हमें किसी का क्वेश्चन का पैटर्न पता हो कि इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो हम आंसर सोच सकते हैं, आंसर को अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, आज आंसर को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं और उस पर अच्छा नंबर मिल सकते हैं। एक प्रॉब्लम तो ये होती है कॉमन प्रॉब्लम जो हमें क्वेश्चन का पैटर्न समझ में नहीं आता है। दूसरा जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज के समय में वो होता है कि हमें आंसर को कैसे लिखना है, किस तरीके से हम आंसर लिखेंगे जिससे हमें प्रॉपर नंबर मिले, कितना लिखेंगे, छोटा लिखेंगे, बड़ा लिखेंगे, क्या एक्सप्लेन करेंगे, स्टार्टिंग कैसे करेंगे, क्योंकि हम ज़्यादातर बार क्या करते हैं स्टार्टिंग में ही गलती करते हैं कि स्टार्ट क्या करना है। क्वेश्चन में पूछा कुछ और क्या होता है, हम कुछ और बताते हैं, हमें आंसर कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये सारी कॉमन मिस्टेक होती हैं जो आज के समय में हम फेस करते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर में हम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हुए इन प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे, इनके ऊपर में फोकस करते हुए इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूअर्स से जो भी हमें देख रहे हैं, तो मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा दोस्तों आप सभी से कि The e nub को हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलती है हमें आगे बढ़ने के लिए। The e nub के ऊपर में अभी एक मेंबरशिप प्रोग्राम चल रहा है, जिसके बाद आप The e nub की सारी वीडियो को एक्सेस कर पाओगे, सारी वीडियोस को देख पाओगे, ऑलमोस्ट 1000 से ज़्यादा वीडियोस The e nub के ऊपर में उसका लाभ उठा पाओगे। तो आप The e nub के मेंबरशिप प्रोग्राम के थ्रू जरूर जुड़े। और एक सजेशन और रहेगा यहाँ पर, अगर आप MA History के अंदर में अच्छा नंबर लाना चाहते हो किसी भी सब्जेक्ट के अंदर में, तो हमारे The e nub के ऊपर में लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस है, जिसमें ऑलमोस्ट 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया गया है, किस तरह से सॉल्व होना चाहिए, किस तरह से कितना लंबा आंसर लिख सकते हैं, क्या आंसर लिखने का तरीका हो सकता है, सॉल्व क्वेश्चन पेपर की पूरी वीडियो डली हुई है डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की। आप उन वीडियोज़ को जरूर देखें, मेंबरशिप प्रोग्राम लेने के बाद आप देख पाएंगे। उन वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा लाभ होने वाला है आपके नंबर को बूस्ट करने में। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के साथ साथ दोस्तों हमें सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि mhi 010 के अंदर में हमें पढ़ना क्या है। जब हम mhi 010 की बात करते हैं तो one of the tough book कह सकते हो आप MA History की, क्योंकि इसके अंदर में जो टाइम पीरियड है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। हम बड़े लंबे टाइम पीरियड को कवर करते हैं और टफ बुक इसलिए भी कहा जाता है इसे क्योंकि इसके ऊपर हम फोकस नहीं करते पढ़ने में। हम भारत के नगरीकरण व्यवस्था को बहुत हल्के में ले लेते हैं कि क्या इसके अंदर में क्या पढ़ना होगा, हड़प्पा सभ्यता ही तो है, पर ऐसा नहीं है। भारत की जब हम नगरीकरण व्यवस्था को पढ़ते हैं तो नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में क्या, नगरों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, नगर बने कैसे, हर एक नगर का बनने की एक स्टोरी होती है कि ये इस तरह से बना। जिस जगह पर मैं रहता हूँ आज के समय में बुराड़ी में, क्या ये आज भी ऐसा है जिस तरह का आज दिखता है? क्या आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले ऐसा था? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहले यहाँ पे खेती होती थी, आसपास में पूरा सुनसान इलाका था, पर धीरे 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 बसते बसते नगर बनते चले गए। पहले छोटे छोटे घर थे, अब धीरे धीरे बड़े बड़े घर बनते चले गए। तो किस तरह से नगर बना, उसकी स्टोरी क्या थी, उसके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। भारत की नगरीकरण व्यवस्था का पूरा जिक्र करेंगे और नगरीकरण व्यवस्था का उद्भव कैसे हुआ, नगरों का उद्भव कैसे हुआ, नगर बनते कैसे चले गए, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन पेपर को।
Question paper के अंदर में कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। हमारे पास जो टाइम लिमिट है वो तीन घंटे की होती है। आपको तीन घंटे के अंदर में ही क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। टोटल आपको फाइव क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने हैं। साथ साथ में आपका जो पूरे क्वेश्चन पेपर का जो मार्क्स है वो हंड्रेड मार्क्स का होता है। एक क्वेश्चन आपको बीस मार्क्स का होता है और इसके अंदर में आपको टारगेट लेके चलना होता है कि आपको 15 प्लस तो एटलीस्ट स्कोर करना है, 17 से 18 तक का आपको टारगेट लेके चलना होता है। 15 प्लस 17 से 18 तक का स्कोर होना चाहिए एक क्वेश्चन के अंदर में, जिसके बाद आप कह सकते हो कि कुछ आपका अच्छा परसेंटेज बनेगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा ध्यान रखना होता है क्वेश्चन पेपर के अंदर में, यहीं पर हम गलती करते हैं कि एक वर्ड लिमिट सेट की की गई है, 500 वर्ड के अंदर में ही आपको आंसर लिखना होता है। तो आप जो भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं आप ये ध्यान रखें कि आपको 500 वर्ड के अंदर में ही सॉल्व करना है, ना ज़्यादा ना कम, और सही तरीके से स्टार्टिंग देकर सही तरीके से उसको सॉल्व करते हुए क्वेश्चन पैटर्न को समझते हुए 500 वर्ड के अंदर में जब आप सॉल्व करते हो तो आपको सत्रह अठारह नंबर कहीं नहीं जाते, आराम से मिल जाते हैं। ठीक है, आप टारगेट और ज़्यादा का करोगे तो और अच्छा नंबर कर पाओगे, उसके लिए आपको मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी। तो चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं और सॉल्व करते हैं दिसंबर 2022 का question paper M H I zero ten का। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूँ यहाँ पर आपका जो हिंदी का क्वेश्चन पेपर है उसके बारे में, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन कहता है कि मध्यकालीन नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोण। अब देखो जो मिडाइवल टाइम पीरियड के जो नगर थे उसको स्टडी कर रहे हैं हम, ठीक है। मान के चलो आप किसी जगह पे गए जहाँ पे मध्यकालीन नगर है, उसको आप स्टडी कर रहे हो, तो आप टोटल दस लोगों की टीम के अंदर गए, तो दस लोग हैं तो सबका अलग अलग नजरिया होगा कि ये वाला घर इस तरह से बना होगा, ये वाला घर दो मंजिल का होगा, ये वाला घर एक भाई का होगा, ये वाला घर दो भाई का होगा, ये वाले घर का बंटवारा होगा, ये वाला घर का टूट गया, इस तरह करके क्या अलग अलग दृष्टिकोण है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अलग अलग दृष्टिकोणों को पढ़ेंगे मध्यकालीन नगरों को रिलेटेड कि क्या दृष्टिकोण है। जैसे कि मैक्स वेबर, ठीक है, मैक्स वेबर का क्या कहना था, मैक्स वेबर कहते हैं कि जो मध्यकालीन नगर थे वो उत्पादन केंद्रों के तौर पे जाने गए, ठीक है। उत्पादन केंद्र, उत्पादन केंद्र क्या होता है, जहां पर उत्पादन की मात्रा बहुत ज़्यादा हो, जहां पर एक तरह से उत्पादन होता हो, पैदावार होता हो, तो उसको उत्पादन केंद्रों के तौर पे जाना गया, ठीक है। वहीं पे हेनरी पिनेर, ठीक है, नाम आपको याद रखना है, मैं लिख नहीं रहा नाम, आपको याद करना है, सुनना है ध्यान से कि क्या चीज़ है। अगर आपको समझ में ना आ रहा हो, सुनना ही नहीं दे रहा हो, तो दोबारा एक बार बैक करके सुनिएगा जरूर, जिससे आपको नाम याद रहे, क्योंकि लेसन बहुत बड़ा होता है तो सबका नाम अगर लिखूं मैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ आपको हेनरी पिनेर, ठीक है, हेनरी पिनेर का क्या कहना था, पिरेन का, तो यहाँ पे उनका कहना था कि मध्यकालीन जो नगर थे उनके अंदर में प्रधानता थी, नगरों की प्रधानता थी, लंबी दूरी व्यापार के साक्ष्य माने जाते थे, जिसके अंदर में ऐसा माना गया कि जो नगर निर्माण हुआ वो किस कारण से हुआ, लंबी दूरी व्यापार के कारण से हुआ, ठीक है। और वो व्यापार को प्रधानता देते थे, मतलब उसका इंपॉर्टेंस था व्यापार का, ठीक, वो प्रधान व्यापार को लीड करके चलते थे, नगरों को लीड करके चलते थे। और इसके कारण से क्या देखा गया कि समाज के अंदर में परिवर्तन आया, समाज के अंदर में क्या आया, परिवर्तन आया, ये माना हेनरी पिनेर ने, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक और आते हैं फर्नांड करके एक और इतिहासकार आते हैं, ये जितने भी नाम है सारे इतिहासकार हैं जो मध्यकालीन नगर का अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। ब्रडल फर्नांड करके को आते हैं, ब्रडल करके, तो उनकी अगर हम बात करें कि ब्रडल क्या कहते हैं, ब्रेडल, ठीक है। ब्रेडल का क्या कहना है कि भाई जो ये नगर है इनको क्रम विकास के तौर पर बांटा गया, नगरों के विकास क्रम के तौर पे किस तरह से विकसित हुए नगर, ठीक है। ब्रेडल ने क्या किया, नगरों के विकास क्रम किस तरह से विकसित हुआ, पहले ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, तो विकास क्रम के तौर पर तीन भागों में नगरों को बांटा, जिसके अंदर में सबसे पहला भाग जो आता है उसको मुक्त नगर के तौर पर जाना गया, ठीक है। पहला भाग को इन्होंने क्या बोला कि मुक्त नगर है ये, ठीक है, मुक्त नगर, ठीक है, मुक्त नगर। ब्रेडल ने नगरों के विकास क्रम, किस तरह से नगर विकास कर रहे थे उसके आधार पर नगरों को तीन भागों में बांटा। तीन भागों के अंदर में बांटा, जिसमें पहला आ जाता है आपका मुक्त नगर। मुक्त नगर को क्या कहा उन्होंने कि नगर जो मुक्त नगर थे वो किस तरह से ग्रीस और रोम की तरह थे, ठीक है, ग्रीस और रोम की तरह थे, जिसके ऊपर किसी का अधिपत्य नहीं होता था, किसानों का पूरा तरह से कब्जा होता था, किसानों राजाओं के द्वारा उसको लीड किया जाता था, चलाया जाता था, वो किसी के तो किसी के अंडर में नहीं आते थे। लीड करने का मतलब ये नहीं होता था कि राजा उसके ऊपर अधिपत्य रखता था, ठीक है, वो बाउंड्री राजा की होती थी, पर वो तरह से पूरी तरह से एक स्वतंत्र नगर के तौर पर चलते थे, ठीक है, एक तरह से आदिवासी इलाका ये सब मान सकते हो जहाँ पे वो स्वतंत्रता के अधिकार होते थे, स्वतंत्र नगरों के तौर पर जाना गया। तो ब्रेडल ने क्या देखा, जो नगर बने वो तीन तरह के होते थे, जिसमें पहला नगर आया मुक्त नगर, जिसके ऊपर किसी का अधिकार नहीं होता था, वो पूरी तरह से फ्री होते थे, जिसके अंदर में वो एग्जाम्पल देते हैं ग्रीस और रोम जैसे जो नगर थे वो मुक्त नगरों की श्रेणी में आते थे। दूसरा यहाँ पर ब्रेडल कहते हैं, दूसरा कहते हैं आरक्षित नगर। आरक्षित नगर क्या, जिसके ऊपर एक किसी का अधिकार हो, जिसके ऊपर रिजर्वेशन, एक तरह से कहते हैं ना टिकट, जैसे आप टिकट करवाते हो रेलवे के अंदर में, कहते हैं रिजर्वेशन टिकट है, आरक्षित टिकट है, मतलब क्या उस बर्थ पे जो टिकट है उसके ऊपर में आपका अधिकार है, ठीक है, ये हम मान के चलते कोई और दूसरा व्यक्ति नहीं बैठ सकता। तो आरक्षित नगर जिसके ऊपर मतलब एक किसी ना किसी व्यक्ति का अधिकार हो। आरक्षित नगर का क्या कॉन्सेप्ट था कि वो आत्मनिर्भर इकाइयाँ थी, ठीक है, वो डिपेंडेंट थी, अपने ऊपर में डिपेंडेंट थी, आत्मनिर्भर थी, ठीक है, स्वयं से अधिक सुरक्षित थी, वो अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए अपने ऊपर ही निर्भर थी, अपने आप ही सुरक्षित रखती थी अपने आप को, ठीक है। जीवन शैली और व्यक्तिगत शैली के अंदर में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस देखने के लिए मिलता है वहाँ पे, मतलब बाकी नगरों के मुकाबले में जो जीवन शैली थी वो और व्यक्तिगत आधार पर बहुत ज़्यादा परिवर्तन था उसके अंदर में। नगरों के अंदर में सामंत नहीं थे, सामंतों से मुक्त नगर के तौर पर, ठीक है, आरक्षित नगरों को जाना गया। जो आरक्षित नगर थे वहाँ पे सामंती व्यवस्था नहीं देखी जाती है आरक्षित नगर के अंदर में। तीसरा यहाँ पे नगर जो व्यवस्था आता है, तीसरा नगर व्यवस्था के अंदर में हम कहते हैं अधीनस्थ नगर। अधीनस्थ नगर क्या होता है? अधीनस्थ नगर मतलब वो राजाओं और राज्य के अधीन एक नगर होते थे, अधीनस्थ नगर के तौर पे जाने जाते थे। अधीन मतलब क्या, मैं आपने कई बार मूवी के अंदर में डायलॉग सुना होगा कि मैं तुम्हारे अधीन नहीं हूँ, मैं तुम्हारे अधीन काम नहीं करता। तो उसी तरह से अधीनस्थ नगर, अधीनस्थ नगर मतलब क्या कि किसी के अधीन नहीं होना, ठीक है, मतलब मतलब किसी के अधीन होना, सॉरी किसी के अधीन होना अधीनस्थ नगर कहलाए। तो अधीन किसके अधीन होते थे? तो राजाओं के अधीन होते थे, ठीक है, और राजाओं के अधीन होंगे, राज्य के अधीन होंगे, तो इस तरह से जो नगर थे अधीनस्थ नगर कहलाए। इसके अंदर में जो एग्जाम्पल आता है फ्लोरेस और पेरिस जैसे शहरों का एग्जाम्पल आता है। ये व्यापारिक केंद्रों के तौर पर विकसित हुए। व्यापारिक केंद्रों के तौर पर इनका विकसित होने का कारण क्या रहता है, क्योंकि ये राजाओं के अंडर में होते थे तो राजाओं के पास पैसा होता था, उसको डेवलप कर पाते थे, विकसित कर पाते थे, इसके कारण से व्यापारिक नगरों के तौर पर भी ये विकसित होते चले गए। आर्थिक दृष्टि से भी ये संपन्न माने जाते थे, तो यहाँ पे आप ये भी बता सकते हो।
दोस्तों देखो यहाँ पे हम पहले क्वेश्चन के अंदर में तो मैंने थोड़ा सा आपको डिटेल में बताया कि ये चीज़ें इसके अंदर में आती है, जिससे आप क्वेश्चन को समझ सको और थोड़ा सा बेस आपको मिल सके कि आप इसके अंदर में क्या लिखना है। जब आप बुक को थोड़ा सा अगर हेल्प के लिए पढ़ते हो तो आपको बहुत डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा क्या आ जाएगा। थोड़ा सा अगर मैं रफली एक बार और वापस बताऊँ आपके पहले क्वेश्चन का आंसर, तो यहाँ पे जो भी इतिहासकार, चाहे मैक्स वेबर हो, हेनरी पिनेर हो, ठीक है, ब्रेडल हो, ब्रेडल ने तीन तरह से नगरों को बांटा, इनको आप डिफाइन करोगे अच्छे नंबर मिल जाएंगे। और जो तीन नगर है, मुक्त नगर हो गया, आरक्षित नगर हो गया और अधीन नगर हो गया, अधीनस्थ नगर, इन तीनों का जो आंसर है वो बहुत बड़े बड़े हैं। तो तीनों को अगर आप लिखोगे तो ऑलमोस्ट 500 वर्ड के अंदर में अच्छे से लिख सकते हो और अच्छा नंबर मिल जाएगा। ये पीछे भी कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर हम इसको शामिल कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो हमारा अगला क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन, जिसमें कहता है मोहनजोदड़ो नगर के विन्यास की चर्चा कीजिए। किस तरह से मोहनजोदड़ो नगर, जो मोहनजोदड़ो था, ठीक है, मोहनजोदड़ो, मोहनजोदाड़ो, ठीक है, वो किस तरह से बना, किस तरह से शुरुआत हुआ उसका, किस तरह से निर्माण हुआ, उसकी हमें चर्चा करनी है। और हमें यहाँ पे क्वेश्चन भी पूछ रहा है कि क्या आप इस बात से सहमत हैं, आप किस बात से सहमत हैं कि मोहनजोदड़ो का जो नगर विन्यास है कि दृष्टि से एक प्रतीकात्मक इकाई हड़प्पाई नगर प्रति, प्रतिनिधित्व करता है। देखो यहाँ पे जो ये सेकंड वाले का आंसर मैं सबसे पहले देता हूँ आपको, जिसके बाद हम फर्स्ट वाले का आंसर लेंगे। यहाँ पे दो क्वेश्चन हो गए, एक ऊपर और एक नीचे। देखो जब हड़प्पा की खोज की गई, हड़प्पा की कहते हैं ना हड़प्पा सभ्यता, तो मेनली जो देखा गया हड़प्पा की खोज करते समय जो सबसे पहला जो स्थल मिला वो हड़प्पा ही मिला, जिसके कारण से पूरे स्थल आसपास के आसपास के जितने भी स्थल थे सबका नाम हड़प्पा ही दे दिया गया, ठीक है। तो जिसके कारण से जो भी है मोहनजोदड़ो हो चाहे कोई स्थल हो, उसका जो प्रतिनिधित्व है, जो उसको लीड करता है, वो कौन करता है, हड़प्पा करता है। रीजन ये रहा कि पूरा स्थल का जो मेन क्षेत्र था हड़प्पा था, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले वही मिला तो उसी के नाम पर पूरे स्थल का नाम पड़ गया। और जो नगरीय व्यवस्था मिलती है, नगरीय व्यवस्था की अगर हम जब भी बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो नगरीय व्यवस्था, सबसे ज़्यादा विकसित नगरीय व्यवस्था जो मिलती है वो मोहनजोदड़ो के अंदर में ही मिलती है। तो मोहनजोदड़ो का नाम आना चाहिए था कि मोहनजोदड़ो की सभ्यता, पर स्टार्टिंग में हड़प्पा मिला, इसके कारण से हड़प्पा की सभ्यता के तौर पर ही उसे जाना जाता है, ठीक है। तो सेकंड वाले का आंसर मिल गया। अब हम फर्स्ट वाले की बात करें कि मोहनजोदड़ो का नगर विन्यास किस प्रकार का है, तो यहाँ हम, हम कहते हैं कि जो मोहनजोदड़ो का नगर विन्यास है वो विशिष्ट हड़प्पा संस्कृति का प्रतिनिधित्व करता है। जो हड़प्पा की जो संस्कृति है उसी को साथ में लेकर आगे बढ़ते हुए दिखता है यहाँ पर, ठीक है। हड़प्पाई नगरी के केंद्रों के तौर पर अधिकतर विशिष्ट इकाइयाँ, ठीक है, जो विशेषताएं थी वो, वो मोहनजोदड़ो के अंदर में भी देखने के लिए मिलती है। मतलब जिस तरह की जो हड़प्पा के नगरों के अंदर में विशेषता थी उसी का प्रतिनिधित्व करते हुए मोहनजोदड़ो के अंदर में भी वो चीज़ें देखने के लिए मिलती है। पुरातात्विक दृष्टि से यह स्थल एक असाधारण और आरक्षित संरक्षित स्थल के तौर पे देखा जाता है कि मतलब यार ये कॉमन स्थल के तौर पे तो बिल्कुल नहीं माना गया, क्योंकि आप अगर कभी हड़प्पा के स्थलों पे कभी विजिट किए हो, कालीबंगा, लोथल, कभी भी इस जगह पे गए हो, गुजरात हरियाणा के अंदर में जो हड़प्पा के स्थल है उन पे गए हो, तो आपको समझ में आएगा किस तरह से नगरों का निर्माण हुआ। तो ये संरक्षित नगरों के तौर पर जाना गया। संरक्षित नगर क्या होते हैं, जो जिनको संरक्षण के तौर पर जिनको राजा या किसी का संरक्षण मिला होता है तो उसके तौर पर ये जाने जाते हैं।
ठीक है, 1920 के पश्चात में खोज और उत्खनन के महत्व की जांच हुई, किस तरह से क्या खोज होना था, उसके इंपॉर्टेंस क्या थी, उसके बारे में लोगों को समझ में आया और उसको आगे बढ़ाया गया। ठीक है, पुरातात्विक संस्कृति का नाम हड़प्पा स्थल के नाम पर रखा गया। जो भी पुरातात्विक स्थल थे, जैसे हड़प्पा की खोज सबसे पहले हुई तो उसी के नाम पर बाकी स्थलों का भी नाम रखा गया। मोहनजोदड़ो के अंदर में ऊंचे चबूतरों के ऊपर बना हुआ था। जो मोहनजोदड़ो था, जो, जो इमारतें बनाई गई थी, नगर बनाया गया था, किसके ऊपर बनाया गया था? तो ऊंचे चबूतरों के ऊपर में उसका निर्माण किया गया था। ठीक है, आकार नियोजित संरचनाएं थी, जिसके अंदर में क्या था, आकार नियोजित, मतलब एक प्रॉपर तरीके से जो स्ट्रक्चर होता था, किस तरह से बनना है, क्या आकार होना है, क्या साइज होना है, उसके हिसाब से उसका निर्माण किया गया था। और जो चबूतरों का निर्माण करवाया जाता था उसका मेन पर्पस क्या होता था कि बाढ़ जैसी जो समस्याएं होती थी उससे आने से बचा जा सके, उसको उसके खतरे से बचा जाए, इसके लिए भी ये चीज़ें की जाती थी। साथ साथ में गलियों का निर्माण किया गया था। गलियों की अगर विशेषता देखोगे तो नाइन्टी डिग्री के कोण पर एक दूसरे को काटती थी, समकोण पर एक दूसरे को काटती थी सारी गलियाँ, और ग्रिड पद्धति के आधार पर गलियों का निर्माण किया गया था। ग्रिड पद्धति कुछ इस तरह की जो पद्धति होती है उसको हम ग्रिड पद्धति कहते हैं। ठीक है, और एक दूसरे को सारे 90 डिग्री पे यहाँ पे गलियां काटती थी, तो इस तरीके से गलियों का निर्माण किया गया था। ठीक है, समझ में आता है। सड़कों और कुएं जैसी जो नगरीय सुविधाएं होती है, जो प्राथमिक सुविधाएं होती है, उसका भी हमें देखने के लिए मिलता है। नल नालियों की जो पानी होता है उसके जल निकासी के लिए जो हौद हौदों का निर्माण करवाया गया था, जहां पर पानी इकट्ठा हो जाती थी, और एक से अधिक हौदों का निर्माण करवाया जाता था। जब किसी एक घर का एक हौद भर जाता था तो जो नाली होता था उसको डाइवर्ट करके दूसरी तरफ कर दिया जाता था, दूसरे हौद में कर दिया जाता था। फिर उस हौद का जो पहले वाले हौद का पानी सूख जाता था तब वापस से नाली को इस साइड डाइवर्ट कर दिया जाता था। विभिन्न आवासीय जो संरचनाएं होती थी उसके अंदर विविधता में देखने के लिए मिलती है, अलग अलग तरह के डिफरेंसेस उसके अंदर में देखने के लिए मिलती है। हर एक घर, हर एक नगरी जो व्यवस्था थी वो एक जैसी नहीं थी, एक समान नहीं मानी गई, तो थोड़ा बहुत डिफरेंसेस भी देखने के लिए में मिलता है। शिल्प कृतियाँ जो संग्रहण विविधता के अंदर में माना गया, उसके अंदर में जो शिल्प कृतियाँ मिली हमें, शिल्प कृतियाँ मिली उसके अंदर में विविधता में देखने के लिए मिलती है, डिफरेंसेस हमें देखने के लिए मिलती हैं, और उनकी मात्राओं में भी अलग अलग तरह का डिफरेंसेस मिलने के लिए देखने के लिए मिलता है। कई जगह पर बहुत अधिक मात्रा में हमें शिल्पकृतियाँ प्राप्त होती है, पर कई जगह पे हमें बहुत कम मात्रा में शिल्पकृतियाँ प्राप्त होती हैं, तो उनके बनाने के स्ट्रक्चर में भी हमें चेंजेस देखने के लिए मिलता है अलग अलग जगह के हिसाब से। ठीक है, और उसके जो शिल्पकृतियाँ थे उसके अंदर में भी हमें डिफरेंसेस मिल जाता है। विभिन्न आवासीय संरचनाएं, जो अलग अलग तरह के जो घर बनाए गए, आवासीय संरचनाएं बनाए गए, आवास बनाए गए, उसके अंदर में भी हमें डिफरेंसेस में देखने के लिए मिलता है, उसके अंदर में विविधता देखने के लिए मिलता है। शिल्प कृतियों के संग्रहण की विभिन्न विविधता और मात्रा देखने के लिए मिलती है। किस तरह से जो संग्रहण किया गया, किस तरह से इकट्ठा किया गया, उसके अंदर में भी चेंजेस हमें देखने के लिए मिलता है, उनके मात्राओं के अंदर में चेंजेस हमें देखने के लिए मिलता है। मतलब क्या, जैसे मान लो लोथल के अंदर में शिल्पकृतियों को इकट्ठा किया गया तो वहाँ पे बहुत कम मात्रा में था, पर वहीं पे कालीबंगन में ज़्यादा मात्रा में था। ठीक है, तो इस तरह से धोलावीरा के अंदर में देखो तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में था। तो ये एक एग्जाम्पल मान के चलते हैं। तो इस तरीके से जो शिल्पकृतियाँ थे वहाँ पे अलग अलग तरह के मात्राओं में उपलब्धता देखी गई। ठीक है, उनके जो उपयोग थे उसकी अधिक मतलब चेंजेस देखी गई, उसके अंदर में विभिन्नताएं देखी गई, उसके अंदर में डिफरेंसेस देखी गई।
ठीक है, विलासिता संरचनाओं की सामग्री, ठीक है, जो अलग अलग तरह की जो विलासिता वस्तु होती है, लग्जरी जो आइटम्स होती हैं, वो भी हमें देखने के लिए मिलता है और अलग अलग जगह से अलग अलग मात्रा के अंदर में प्राप्त हुई। और सारी विलासिता की जो वस्तु होती थी एक समान नहीं होती थी, अलग अलग मात्रा में अलग अलग तरह की अलग अलग चीज़ों की वस्तुएं हमें विलासिता की मिलती थी। विलासिता मतलब क्या होता है? लग्जरी आइटम जिसका वो लग्जरियस लाइफ के लिए यूज़ किया करते थे। ठीक है, विदेशी कच्ची सामग्रियों की उपस्थिति देखने के लिए मिलती है। जो विदेश से लाई गई कच्ची सामग्रियां होती है उसकी उपस्थिति हमें बाजारों में वहाँ पे देखा, हड़प्पा सभ्यताओं के अंदर में, मोहनजोदड़ो की सभ्यता के अंदर में, नगरों के अंदर में हमें देखने के लिए मिलती है। विषय व्यवसाय जो था उसके अंदर में विभेदीकरण देखा गया, अलग अलग लोग अलग अलग व्यवसाय के अंदर में, पेशे के अंदर में शामिल थे, तो अलग अलग तरह के वो नौकरियाँ काम काज करते थे। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। इस तरीके से आप स्टार्टिंग करके इसको एंड कर सकते हो और अच्छा नंबर मिल जाएंगे। यहाँ पर हम थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उसको हम सॉल्व करते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी और समझने वाला क्वेश्चन, अच्छे से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि 500 बीसी से लेकर अगर आप बात करते हो, ठीक है, कि 500 ई सी ई से, ठीक है, मतलब पाँच हज़ार पाँच सौ बी, पाँच सौ ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व तक का अगर हम बात करें कि मध्य गंगा घाटी के प्रारंभिक ऐतिहासिक, जो गंगा नदी है, जो गंगा नदी मान लो इस तरह से बह रही है, ठीक है, गंगा नदी इस तरह से बह रही है, तो इसके प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर केंद्र, जो इसके आसपास में जो नगर बने उनके केंद्रों की प्रमुख विशेषता क्या थी, किस तरह के केंद्र बने, उनके केंद्रों की विशेषता क्या थी, कौन कौन से नगर बने। तो जैसे इलाहाबाद हुआ, इलाहाबाद भी गंगा नदी के किनारे ही है ना, पटना हो गया, इला गंगा नदी के किनारे ही है। तो इस तरह के जो भी नदी, जो शहर बसते चले गए गंगा नदी के आसपास किनारे में, तो उनकी विशेषता क्या थी, नगरीय केंद्रों की विशेषता क्या थी। तो देखो एक चीज़ हम टॉपिक से थोड़ा हटकर हमें समझने की जरूरत है कि स्टार्टिंग में जितने भी नगरों का उदय हुआ, चाहे आप दिल्ली की बात करो, चाहे किसी और की चीज़ की बात करो, या फिर कहीं पर भी जो सबसे ज़्यादा विकसित क्षेत्र के तौर पर जाना गया, वो आसपास का जो पानी वाला इलाका था, चाहे नदी हो, चाहे समुद्र हो, तालाब हो, उसके पास ही में विकसित हुआ। सबसे बड़ा रीज़न क्या होता था कि जीवन व्यापन के स्रोत के तौर पे नदी और जलकूपों को देखा गया। जो जल स्रोत होते थे तो उनको जीवन व्यापन के स्रोत के तौर पे देखा गया। क्यों? क्योंकि अगर मान लो उनको भोजन नहीं मिला तो वो मछली पकड़कर जल के माध्यम से वो खा सकते थे। अपने जीवन व्यापन के लिए जल बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप कोका कोला ड्रिंक पीकर तो रह नहीं रहोगे नहीं। और जब हम 500 बीसी की बात करें, 500 ईसा पूर्व की बात करें, तो वहाँ तो ये सब अवेलेबल भी नहीं, ठीक है, कि बिसलेरी मंगा लिए। तो उसके लिए हमें क्या होगा, पूरी तरह से निर्भरता किसके ऊपर रखनी पड़ेगी, नदी के ऊपर में रखनी पड़ेगी, जलों के ऊपर में रखनी पड़ेगी। तो उसके कारण से भी जल के आसपास का जो क्षेत्र था अधिक विकसित होता चला गया। दूसरा एक रीज़न ये रहता है कि एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए नदी के ऊपर में निर्भरता थी वो बहुत ज़्यादा अधिक थी। तो उसके कारण से भी नदी के आसपास का क्षेत्र सबसे ज़्यादा विकसित होता चला गया। और समय भी कम लगता था। पहले हाईवे रोड तो होता नहीं था कि भैया ओला किया, इधर हाईवे से निकल के एकदम मेन यमुना एक्सप्रेस वे पकड़ा, डायरेक्ट इलाहाबाद यूपी जा रहे हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो पहले क्या होता था, नदी मार्ग का ही उपयोग सबसे ज़्यादा किया जाता था, नाव के जरिए, अलग अलग सुविधाओं के जरिए। उसके कारण से नदी का जो क्षेत्र था वो ज़्यादा विकसित माना गया। ठीक है, वापस से अपने टॉपिक पे आते हैं।
तो उत्तर भारत के जो प्रारंभिक नगरीय केंद्रों का उद्भव आप देखोगे, ठीक है, तो मतलब आसपास के क्षेत्र में प्रारंभिक नगर केंद्रों का उद्भव हमें उद्भव देखने के लिए हमें मिलता है उत्तर भारत के अंदर में। जो गंगा नदी पूरी बह रही है उसके आसपास का जो क्षेत्र था वो बहुत ज़्यादा विकसित होते हुए देखा जाता है। अनेक नगरीय केंद्रों का वहाँ पे हमें जो साक्ष्य प्राप्त होता है कि अलग अलग तरह के नगरीय केंद्र मिले, जिसके अंदर में अगर हम बात करें मेनली पाटलिपुत्र, जो आज के समय में पटना जिसे हम कहते हैं, पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्रा था, जो 1200 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था। इसका नंबर जो है ना अलग अलग देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि एक लगभग आंकड़े के अंदर में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। कई जगह पे 200 हेक्टेयर लिखा हुआ है, कई जगह पे 1200 हेक्टेयर लिखा हुआ है, तो उसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिएगा। तो पाटलिपुत्रा का जो नगरीय केंद्र था या बड़े क्षेत्र के तौर पर देखा गया, ठीक है, जिसके कारण से वहाँ पे ये माना गया कि 1200 हेक्टेयर के अंदर में पाटलिपुत्रा पूरा फैला हुआ था। वहीं पे भीटा की अगर हम बात करते हैं तो वो 19 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था। इंदौर खेड़ा की अगर हम बात करते हैं तो 12 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था। तो इस तरह से अलग अलग जो नगर थे, जो नगरों नदी के किनारे में बसे हुए चलते जा रहे थे, तो उनकी जो फैलाव था वो इस तरह से बड़े बड़े जगहों को कवर करता था। जो आसपास के क्षेत्रों के अंदर में जितने भी नगर मिले उसके अंदर में क्या देखा गया, नगर जो थे किले बंद थे। किले बंद होने का मेन कारण क्या होता था कि बाढ़ जैसी जो सुरक्षा होती थी उससे राहत मिले, ठीक है, और जो उनकी बसावट होती थी उससे उनके उसके अंदर में धीरे धीरे विस्तार हो रहा था। बसावट के अंदर में विस्तार, बसावट के अंदर में विस्तार क्या कि लोग नगर की ओर आ रहे थे और धीरे धीरे जो नगर की सीमाएं वो आगे बढ़ती जा रही थी, आगे बढ़ती जा रही थी। इस तरीके से नगरों के अंदर में बसाव हमें देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, विस्तार हमें देखने के लिए मिलता है। किलेबंदी दीवार बाहर, किलेबंदी दीवार के बाहर भी था, ठीक है, जैसे मान लो ये दीवार है, दीवार के बाहर भी एक किलेबंदी जैसी सुविधाएं दी गई थी जिससे डबल लेयर की सुरक्षा हो जाती थी, और किलेबंदी के बाहर भी एक नगर जैसे व्यवस्था को स्थापित किया गया था, ठीक है। गंगा घाटी के अंदर में अगर हम बात करते हैं प्रारंभिक नगरीय केंद्रों की विशेषता के बारे में बात करें तो किस तरह के प्रारंभिक नगरीय केंद्रों की विशेषता में देखने के लिए मिलती है, तो सबसे पहले नगरों के आकार के ऊपर में हम आते हैं, जिसका कोई साक्ष्य प्रमाण नहीं मिलता कि प्रॉपर आकार क्या था, जिसके अंदर हम बता मैं बता चुका हूँ कि पाटलिपुत्रा बारह सौ हेक्टेयर के अंदर फैला हुआ था, ठीक है। भीटा की अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ हेक्टेयर में फैला हुआ था, और इंदौर खेड़ा की हम बात करते हैं तो वो, वो बारह हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था। तो इस तरीके से आकार का कुछ एग्जैक्ट जो प्रमाण है वो नहीं मिलता। तो नगरों का आकार बहुत ज़्यादा विस्तृत माना गया गंगा नदी के आसपास के क्षेत्रों के अंदर में। साथ साथ में यहाँ पे किलेबंदी की बात करते हैं तो किलेबंदी का मेन कारण क्या होता था कि जो नगरीय केंद्र होते थे वो दुर्गीकरण, जो दुर्ग खड़ा करते थे, किला खड़ा करते थे, उसके कारण से वहाँ पे किलेबंदी जैसी चीज़ें की जाती थी। किले की जो दीवारें होती थी वो ऊंची होती थी, बहुत ज़्यादा ऊंची होती थी, ऑलमोस्ट पंद्रह मीटर की किले की दीवारें ऊंची की जाती थी, पंद्रह मीटर तक की ऊंची होती थी, ठीक है। बाढ़ और आक्रमणकारियों के लिए भी मतलब इसका रक्षा होता था कि बाढ़ अगर किसी तरह से आ जाता है तो उससे हमें बच सके, आक्रमणकारी कोई आक्रमण कर रहा है उससे बच सके, और किले की दीवारों को निर्माण करने के लिए पक्की ईंटों का उपयोग किया जाता था। किले का जो क्षेत्र था वो आवासीय क्षेत्र के तौर पर विकसित किया जाता था, अंदर का जो क्षेत्र उसको आवासीय क्षेत्र के तौर पर माना जाता था। उसके बाद में भी अगर हम देखें गंगा नदी की जो विशेषता वहाँ पर बाहरी करके आ जाता है। बाहरी मतलब क्या, किले की बाहर की जो दुनिया थी किस तरह से वो विकसित हुई, किस तरह से उनका नगरों का निर्माण हुआ, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नगरों का फैलाव किस तरह से विस्तृत होता जा रहा था, किस तरह से विस्तार कर रहा था नगर, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस कर सकते हैं।
सार्वजनिक और धार्मिक स्थल का निर्माण, ठीक है, किस तरह से हड़प्पा के, ओ हड़प्पा सॉरी कह रहा हूँ, यहाँ पे किस तरह से जो गंगा घाटी के किनारे में जो प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर बने वहाँ पे किस तरह से धार्मिक स्थल का उदय हुआ, किस तरह से ऐतिहासिक जगहों का, सार्वजनिक जगहों का, सार्वजनिक स्थलों का निर्माण किया गया, ठीक है, वहाँ पे ये चीज़ें भी यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। घर, घर का निर्माण किस प्रकार से किया जाता था, किस तरह से चबूतरों का निर्माण किया जाता था, चबूतरों के ऊपर में घर क्यों बनाए जाते थे, ठीक है, घर का जो मुख होता था किस तरफ होता था, किस तरह से द्वार बनाए जाते थे, इन सारी चीज़ों का भी यहाँ पे हम बता सकते हैं। शिल्प उत्पादन, शिल्प उत्पादन के केंद्रों के तौर पर भी नदी के किनारे के जो आसपास का क्षेत्र था वो माना गया, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह व्यापार करने के लिए आना जाना ईजी होता था और धीरे धीरे वो क्षेत्र एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल का माध्यम बनने के कारण से वो ज़्यादा विकसित होते जा रहे थे। तो इन पॉइंट्स को भी इसके अंदर में डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। जब ये वाला क्वेश्चन को आप डिफाइन करोगे तो नॉर्मली आपको ध्यान करके चलना है। पहले तो आपको थोड़ा सा बेस बताना है कि गंगा नदी किस प्रकार से, किस तरह से नदी के किनारे ही किस तरह से शहरों का विकास हुआ, ठीक है, पहले ये बेस बना, बना के चलना है। उसके बाद आप कुछ पॉइंट्स को आप डिफाइन करोगे, जो अच्छे से आप डिफाइन करोगे तो अच्छे नंबर बन जाएंगे, जिसके अंदर में आता है नगरों का आकार, नगर का आकार क्या था, किलेबंदी क्यों की जाती थी, बाहरी जो क्षेत्र था उसका निर्माण किस प्रकार से हुआ, नगर का फैलाव किस प्रकार से होता था, किस तरह से विस्तार कर रहा था, सार्वजनिक और धार्मिक स्थल का निर्माण क्यों करवाया जा रहा था, क्यों, क्या कारण था, किस प्रकार से हुआ, ठीक है, घरों का निर्माण किस प्रकार से किया गया, ठीक है, शिल्प उत्पादन केंद्रों की विशेषता क्या थी, वो सारी चीज़ें इसके अंदर में जब आप डिफाइन करते हो इस क्वेश्चन के अंदर में, प्रॉपर एक क्वेश्चन के अंदर में, तो आपके सत्रह से अठारह नंबर कहीं नहीं जाते, ईजिली आपको मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं दिल्ली सुल्तानों के अधीन नगरीकरण की प्रक्रिया क्या क्या है, उसका वर्णन कीजिए। दिल्ली के अंदर में जो सुल्तान थे, दिल्ली के अधीन में जो नगरीकरण व्यवस्था चली सुल्तानों के अधीन में, वो किस प्रकार की थी, उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। जब हम यहाँ पे उसके बारे में बात करते हैं तो कई सारे जो वर्ड हैं वो आपको याद रखना है, ठीक है, जो जिससे आप अच्छे नंबर के लिए उन वर्डों को ही एक्सप्लेन करके आप अच्छे नंबर ला सकते हो। क्या रहता है यहाँ पे, पहला वर्ड आता है खान का, खान का, ठीक है, खान का, खान का क्या होता है, ठीक है, सराय, सराय, ठीक है, सराय क्या होता है, थाना क्या होता है, ठीक है, मदरसा क्या होता है, ये तो कुछ वर्ड तो आपको पता ही होगा, ये सारे उर्दू वर्ड है जिसके कारण से थोड़ा सा हमें कंफ्यूजन भी होता है। मदरसा हो गया, शाही दरबार हो गया, ठीक है, शाही दरबार हो गया, उसके बाद क्या हो गया, बाजार हो गए। और भी कोई वर्ड हो जो आपको उस बुक के अंदर में दिख रहा हो तो वो आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हो। इन वर्ड्स को आपको एक्सप्लेन करना है। नगरीकरण, जो दिल्ली के सुल्तानों के अधीन में जो नगरीकरण की विशेषता थी, नगरीकरण की जो प्रक्रिया थी, वो सारी प्रक्रिया इस इन पॉइंट्स के इर्द गिर्द ही घूमती है, किस तरह से नगरों का निर्माण हुआ। सबसे पहले हम बात करते हैं इक्ता के बारे में। इक्ता क्या होता है, तो इक्ता एक तरह से भू जो होता है, भूभाग, भूभाग को हम इक्ता कहते हैं। और इक्तेदार जो भूभाग का मालिक होता था, जिसके ऊपर जो, जो उस भूभाग के ऊपर अधिकार करता था, उसको हम इक्तेदार कहते थे, ठीक है।
एक तरह से ये अमीरों के क्षेत्राधिकार के अंदर में आता था, जो इक्ता होता था वो अमीरों के क्षेत्राधिकार के अंदर में आता था, उसके ऊपर अमीरों का कब्जा होता था, ठीक है। और वो अमीरों द्वारा ही उसका विकसित किया जाता था। जो भी वहाँ पे सर सुविधाएं होती थी, जो भी अलग अलग तरह के जो रोज़मर्रा के जीवन में यूज़ की जाने वाली जो सुविधा की वस्तुएं होती थी, ठीक है, विलासिता की वस्तुएं होती थी, वो अमीरों के द्वारा वहाँ पर लाया जाता था, ठीक है। राज्य और राजधानी नगरों के ऊपर में इनका फोकस रहता था। जब नगर निर्माण की हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के द्वारा, तो यहाँ पे सबसे मेन फोकस क्या करते हैं कि राजधानी नगरीय प्रांतों का मुख्यालय, किस तरह से नगरीय प्रांत बनाए गए, किस तरह से राजधानी बनाई गई, उसके ऊपर उनका फोकस रहता है। जहाँ पे क्या कहते हैं, कई नगरों के अंदर में राजधानी बनाई गई, अलग अलग नगरों के अंदर में राजधानी बनाने के ऊपर में उनका ध्यान रहा, ठीक है। राजधानी, ठीक है, राजधानी बनाए गए। प्रांतों के जो मुख्यालय बनाए गए, अलग अलग तरह के मुख्यालय प्रांतों के जो अलग अलग मुख्यालय होते थे प्रांत अलग अलग जगह का, जैसे दिल्ली के अंदर में हम बात करें तो हर एक स्टेट का यहाँ पे एक बिल्डिंग बना हुआ है, जहाँ पे बिहार बिहार का हो गया, उत्तर प्रदेश का हो गया, अलग अलग जगह का यहाँ पे दिल्ली के अंदर में एक बिल्डिंग बना हुआ है। अगर उनकी देश की, उनके उस पर्टिकुलर उस जगह की अगर कभी मीटिंग है तो उनके वहाँ पे की जाती है, उनके मुख्यमंत्री द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा उन जगहों पे मीटिंग की जाती है। तो उसी तरह से दिल्ली के अंदर में जो दिल्ली सल्तनत था उसने अलग अलग प्रदेशों के जो मुख्यालय थे राजधानी के अंदर में स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया। बड़ा नगर निर्माण का विस्तार किया गया, बड़े बड़े नगरों का निर्माण के लिए विस्तार जैसी नीतियाँ अपनाई गई, ठीक है। बाजारों का विस्तार किया गया, किस तरह से बाजार को बड़ा किया जा सकता है उसके ऊपर में फोकस किया गया। साथ में हम बात करते हैं खाना का। खाना क्या क्या होता है कि सूफियों का केंद्रीय स्थल के तौर पे माना गया। सूफी जो होते हैं, जो भक्त, जो मतलब जो ईश्वर की भक्ति में लगे होते हैं, सूफी संत जो होते हैं, उनके जो केंद्रीय स्थल के तौर पे खाना को जाना गया, जहाँ पे जमात को खाना का का कहा गया। जो जमात लोग आते थे ना, जो बड़े बड़े मुस्लिम लोग होते थे, जो लेक्चर सुनने के लिए आते थे, जो प्रभु के वचन सुनने के लिए आते थे जैसे हमारे यहाँ में, ठीक है, उसी तरह से जो जमात होती थी वो अपने मौलवियों को सुनने के लिए आते थे, तो उसको जमात का या खाना का के तौर पर जाना गया, ठीक है। सूफी और संबंधित, जो सूफी और उससे संबंधित लोगों का आना जाना उस जमात खा खाना खा में रहता था, ठीक है। प्रसिद्ध शहर के रूप में खाना के कारण से वो प्रसिद्ध होते थे। जैसे दिल्ली के अंदर में ईदगाह पर मैंने देखा कुछ समय पहले कि जमात लोग आए हुए थे, जो अलग अलग जगह से पूरे भारत में से जमात आया हुआ था, और वहाँ पे अलग अलग तरह के जो मौलवी थे उनकी वो भाषण सुनते थे, पता नहीं क्या करते थे, आगे का मुझे तो आइडिया नहीं, बट उन चीज़ों को हमने मैंने वहाँ पे नोट किया, ठीक है। तो उसके कारण से भी क्या रहा कि जब वो जमात लगा, जब ईदगाह दिल्ली के जो सदर बाज़ार के पास में ईदगाह है, जब वहाँ पर वो जमात आया, लगा वो जमात, तो उसके बाद में आसपास का जो क्षेत्र था बहुत ज़्यादा मतलब रशफुल एरिया बन गया, पूरा एकदम बहुत ज़्यादा क्राउड आ गया। क्राउड आने का रीज़न क्या था कि लोग वहाँ पे नए नए दुकानें खोलने लगे, रोड के ऊपर में पूरा रोड ब्लॉक हो गया, और कहा जाता है कि वहाँ पे जो बिजनेस था उनका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जितना वो ना साल भर में कमाते हैं उनका वो जमात तीन दिन के लिए आता है, और तीन दिन के अंदर में उतना कमा लेते हैं। ये भी कई सारे लोगों का मानना था जो मैंने उनसे बात किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कि जमात होता क्या है, किस तरह से उसके कारण से नगर प्रसिद्ध हुआ करते थे, ठीक है। व्यापारिक केंद्रों के तौर पे भी वहाँ पे विकसित होना स्टार्ट हुआ सूफी संतों के कारण से, क्योंकि सूफी संत रह रहे हैं, बाबा रह रहे हैं, तो भैया आएंगे लोग मिलने के लिए, मिलने के लिए लोग आएंगे तो मिलेंगे जुलेंगे, दान दक्षिणा करेंगे, कुछ खरीदारी करेंगे। तो इस तरीके से प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्रों के तौर पर विकसित हुआ, शिक्षा केंद्रों के तौर पर विकसित होता चला गया, सराय होता क्या है? तो सराय एक तरह का किला होता है, ठीक है, जो राजा महाराजा या फिर किसी भी तरह के आराम गाह के तौर पर जाना गया, जहाँ पे सराय जिसको हम कहते हैं, ठीक है। थाना क्या होता है? किसी भी तरह का अगर कोई कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आज के समय में जो थाना होता है उसी को हम थाना के तौर पे कहते हैं। मदरसा जहाँ पे शिक्षा स्थल, ठीक है, जहाँ पे भगवान के बारे में बताया जाता है, जो अल्लाह ईश्वर जो भी हैं उनके बारे में बताया जाता है। शाही दरबार जहाँ पे राजा बैठा करता था, जहाँ पे राजा के द्वारा सारे निर्णय लिया जाता था, उसको शाही दरबार। बाजार, तो अलग अलग बाजारों की नियुक्ति के लिए अलग अलग लोगों का लोगों को लोगों को अपॉइंट किया गया, जो बाजार के ऊपर नियंत्रण रखते थे, किस तरह से रेट होना चाहिए, किस तरह से प्राइस होना चाहिए, किस तरह से अप्स एंड डाउन सारे मार्केट के अंदर में क्या किया जाना चाहिए, तो उसके ऊपर में राजा के द्वारा एक व्यक्ति का अपॉइंटमेंट किया जाता था और बाजारों का भी विस्तार करने पर जोर दिया गया, ठीक है। तो ये सारे दिल्ली के अधीन जो दिल्ली के जो सुल्तान थे उनके अधीन में नगरीय केंद्रों का प्रक्रिया के तौर पर हम देखते हैं कि इस तरीके से नगरीय केंद्र की प्रक्रिया, जो नगरीकरण की जो प्रक्रिया थी दिल्ली सुल्तानों के अधीन में देखने के लिए हमें मिलता है, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव तो हम यहाँ पे ड्रॉप करते हैं क्योंकि ये टिप्पणी बेस है, टिप्पणी बेस मुझे पसंद नहीं है और नंबर उतने अच्छा खासे बन नहीं पाते टिप्पणी बेस वाले के अंदर में, तो हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ऐसे टिप्पणी वाले क्वेश्चन को अगर आप अच्छे से सॉल्व करते हो तो एक क्वेश्चन दस नंबर, दो टिप्पणी करने होते हैं तो एक टिप्पणी दस नंबर का होता है, तो अगर आपने अच्छे से एक्सप्लेन किया ढाई सौ वर्ड के अंदर में तो आप आठ नंबर भी मिलते हैं आपको, दूसरे में भी आठ नंबर मिले या नौ नंबर मिले तो आठ आठ सोलह नंबर ईजी हो जाता है और मस्त नंबर मिल जाते हैं। पर ये है कि उसको सॉल्व करना बड़ा डिफिकल्ट रह जाता है अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ रखा तो। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। सिक्स के अंदर में हम बात कर रहे हैं कि जो आगरा, जो मुगल राजधानी थी, मुगल राजधानी के तौर पे किस किस का निर्माण हुआ? आगरा का, फतेहपुरी सीकरी का और शाहजहानाबाद का। शाहजहानाबाद का आज का करंट नाम क्या है? आपको अगर पता है तो कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने व्यूवर्स को पता है कि शाहजहानाबाद का 2023 के अंदर में क्या नाम है, किस नाम को हम शाहजहानाबाद के नाम से जानते हैं, ठीक है। समझ में आता है? चलिए आप कमेंट करके बताइएगा। हमारे छठे क्वेश्चन के अंदर हम बात करें कि मुगल राजधानियों के रूप में आगरा, फतेहपुरी सीकरी और शाहजहानाबाद की तुलना कीजिए। तीनों को आपस में कंपैरिजन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा डिटेल में इसको नहीं बताने वाला, थोड़ा सा आपको हिंट देने वाला हूँ चीज़ों के बारे में। इसको आपको खुद पढ़ना पड़ेगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप खुद पढ़ोगे, अच्छे से समझोगे तो तीनों को आपको डिफाइन कर पाओगे। जो इनके नगर योजना जो पद्धति होती है, किस तरह से नगर तीनों के अंदर में देखे गए उसके बारे में हम बात करते हैं। ये जो नगर क्षेत्र था नदी के तट पर बनाया गया, जो पूरा ये नगर देखोगे ना तो ये पूरा तीनों नगर ये नदी के तट पर थे। नदी कौन सी थी? तो यमुना नदी के तट पर, यहाँ पे यमुना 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 नदी के तट पर ये पूरा विकसित हुआ। ये यहाँ पे देखा गया तीनों जो राजधानियां थी यमुना नदी के तट पर विकसित हुई। नदी के पूर्व तट पर जो एक तरह से खेत के खुले मैदान के तौर पर उपयोग किया गया, जो नदी का पूर्व तट था उसको खुले मैदान के तौर पर उपयोग किया गया। इन स्थानों पर क्या होता था, हाथियों की लड़ाई की जाती थी, युद्धाभ्यास किया जाता था, त्यौहार सेलिब्रेट किया जाता था, आतिशबाजी की जाती थी, या फिर इनके मतलब रख रखाव के लिए भी रख रखाव के लिए भी इनका उपयोग किया जाता था। साथ साथ में आप देखोगे तो यहाँ पे जो किला निर्माण किया जाता था, दुर्ग और किला का निर्माण की विशाल संरचनाओं का देखने के लिए मिल जाता है हमें, काफ़ी बड़ी मात्रा में विशाल संरचनाएं यहाँ पे आसपास में हमें देखने के लिए मिल जाती है। तीनों जगह की मैं बात कर रहा हूँ, एक बार में जो कॉमन पॉइंट्स हैं वो मैं बता रहा हूँ, तुलना आपको खुद करना है, ठीक है।
ऊंची दीवारें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती हैं, बड़ी बड़ी ऊंची दीवारों का निर्माण किया गया, बड़े दरवाजों और गहरी खाई का निर्माण किया गया था। और गहरी खाई से किले क्या होते थे, घिरे होते चारों तरफ से, ठीक है। किले के अंदर की अगर हम बात करें तो किले के अंदर भी नगरीय आवासीय स्थलों का निर्माण किया गया। नगर के अंदर एक नज़र, एक नगर के समान था। नगर जो था किले के अंदर में जो नगर थे वो एक नगर, बड़े नगर के समान के तौर पर माना गया और किले के अंदर में वो पड़ते थे, ठीक है, जिसके अंदर में आवासीय स्थलों का निर्माण किया गया। शहरों के जो महल होते थे, नगर होते तो नगरीय केंद्र के तौर पर विकसित हुए, ठीक है। महल का जो किनारा था वो नदी के तट पे सटा हुआ रहता था। शाहजहानाबाद की जो नियोजित नगर व्यवस्था भी इसी के संपूर्ण माना जा, मानी जाती है। तो इस तरह से मैंने कुछ पॉइंट्स बताए जो कॉमन है, दोनों के अंदर में चीज़ें हमें देखने के लिए मिलती है, सिमिलर है कि किस तरह से नगर बना, किस तरह से नगरों का स्वरूप था, वो मैंने यहाँ पे बताया आपको मुगल राजधानी के अंदर में। और मुगल राजधानी तीनों थी, आगरा को भी मुगल राजधानी के तौर पर माना गया, फतेहपुर सीकरी को भी माना गया, शाहजहानाबाद को भी माना गया। शाहजहानाबाद का नया नाम क्या है वो आप कमेंट करके बताइएगा, देखते हैं कितने लोगों को पता है। इसकी बात करें तुलना की, तो तुलना कैसे करोगे, तो आगरा किस प्रकार का था, तो यहाँ पे तुलना के लिए आप बताओगे कि तीनों राजधानी की तुलना करते समय ये जो बेस है, जो मैंने बताया ना आपको बेस है ये, तो सबसे पहले आप इनकी विशेषता बता दो कि तीनों के अंदर में कॉमन क्या है। यहाँ पे बेस आपने क्लियर किया, उसके बाद में बड़े बड़े अक्षर में आगरा लिखो, आगरा के बाद आगरा का एक्सप्लेन करो, फिर उसके बाद में आपका आ गया फतेहपुर सीकरी एक्सप्लेन करो, फिर आगे आपका शाहजहानाबाद एक्सप्लेन करो, ठीक है। ऑलमोस्ट 500 वर्ड के अंदर में एक्सप्लेन कर सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में हमारा ये वाला छठा वाला क्वेश्चन भी यहाँ पे एंड होता है। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। जब हम सेवन की बात करते हैं तो वहाँ पे बात करते हैं कि कोचिन जैसे जो शहर थे उनका उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है। कोचीन का उदय किस प्रकार से हुआ, राजनीतिक राजधानी और बंदरगाह के रूप में किस तरह प्रकार से विकसित हुए, ठीक है, उनके विकास की रूपरेखा क्या थी, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। देखो कोचीन के अगर विकास की रूपरेखा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कहा जाता है कि कोचीन का जो उदय था वो तेरह सौ इकतीस के आसपास में हुआ, ठीक है, तेरह सौ इकतीस, इकतालीस, सॉरी तेरह सौ इकतालीस के आसपास में हुआ। और माना जाता है कि एक भीषण बाढ़ आया था, उसके बाद में जो उनकी भौगोलिक परिस्थिति थी उसके अंदर में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आया, उसके बाद से ही माना जाता है कि कोचीन जैसे शहरों का उदय हुआ। यहाँ पे भू भू भूभौतिक परिवर्तन आया बाढ़ के कारण से, और जो बाढ़ के कारण से पेरियार नदी जो था वो अपनी शाखा से बढ़कर मतलब आगे की ओर चला गया, जिसके बाद कई तरह के बंदरगाह जम बनते चले गए और उसके बाद यहाँ पर कोचीन शहर का निर्माण होना स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद बात करोगे तो कोचिन एक कोचिन का जो बंदरगाह था वो अस्तित्व में आया। कई तरह के जो बंदरगाह थे वो कोचिन के अंदर में अस्तित्व में आते हैं। और 1341 में कोचिन का जो विस्तार था वो धीरे धीरे बढ़ता चला गया, ठीक है। यहाँ पे अहूदी, केन्नौर के किरगानोर और केरल के अन्य भागों के अंदर में कोची प्रवास कर गए, ठीक है। जो मतलब वहाँ के जो लोकल लोग थे, ठीक है, बाढ़ के कारण से क्या हुआ, अलग अलग जगह पे लोग विकसित प्रवास करते चले गए, प्रवासी के तौर पे एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होते चले गए, ठीक है। पर धीरे धीरे यहाँ पे क्या होता है कि ये अलग अलग समुदाय आते हैं, अलग अलग राजा महाराजा जो भी थे जैसे भी थे वो आते हैं, और उसके बाद इन चीज़ों का विकास के तौर पे जोर दिया गया और इनका विकास किया गया, ठीक है। समझ में आता है।
यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो कोचिन एक व्यापारिक विशेष के तौर पे इनकी संरचना की गई, किस तरह से व्यापार विशेष के तौर पे इसको बढ़ाया गया, दक्षिण की ओर से जो इसका बढ़ना शुरू हुआ, ठीक है, इसका जो वो इसके अंदर में कई तरह के किले के निर्माण किए गए, कई तरह के नगरों का निर्माण किया गया। 1405 के लगभग में राजकीय निवास की स्थापना की गई कोचिन के अंदर में, जिसके बाद इसका विस्तार होना शुरू हो चुका था, ठीक है। राजा के महल, ठीक है, राजा के महल भी यहाँ पे स्थित किए गए, ठीक है, और आरंभ में राजनीतिक सत्ता के केंद्र के तौर पर भी इसको जाना गया, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप बात करते हो तो ये अगर पूरा कोचिन सभ्यता को अगर आप देखो कि कोचिन किस प्रकार से बना, तो यहाँ पे कई तरह के धर्मों के लोग भी रहा करते थे, जहाँ पे आप स्वर्णकार भी देखोगे, कोकिन भी देखोगे, मुस्लिम और अमरावती का जो क्षेत्र था उनके अंदर में आते थे सारे आपस में। तो किस तरह से विकसित हुआ वो बस आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। तो यहाँ पे कोचिन का जो टॉपिक है वो बहुत अच्छा है, ठीक है, क्वेश्चन बनता है इसके अंदर में से और हमें अक्सर कंफ्यूज करके जाता है और हम आंसर लिख नहीं पाते हैं। एक पतन और राजनीतिक राजधानी के रूप में कोचिन का उद्भव हुआ था। पतन क्यों? क्योंकि एक बाढ़ के कारण से पूरी तरह से विस्थापित हुए लोग, वहां से पूरी तरह से पतन हो चुका था। पर राजनीतिक राजधानी के तौर पे धीरे धीरे राजा के द्वारा यहाँ पे अपना राजधानी स्थापित करना, ठीक है, यहाँ पे अपने रहने के लिए आवास का निर्माण करवाना, व्यापारिक तौर पे व्यापार को विकसित करना, ठीक है, बंदरगाहों का सही तरीके से उपयोग करना। पहले बंदरगाह नहीं थे, पर धीरे धीरे जब बाढ़ बाढ़ आया, बाढ़ के बाद यहाँ पे बंदरगाहों का निर्माण हुआ, ठीक है, बंदरगाह बनते चले गए, ठीक है, तो उसके कारण से किस तरह से व्यापार के तौर पर इनका उपयोग किया गया, ये सारी कोचिन के विकास की रूपरेखा तय करती है, ठीक है, समझ में आता है, ये सारा कारण यहाँ पे बनता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है क्वेश्चन नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं आंदोलन स्थल के रूप में औपनिवेशिक नगरों का आलोचनात्मक परीक्षण। जो आंदोलन स्थल थे उसके रूप में किस तरह से जो ये पूरा <clears throat> जो औपनिवेशिक नगर था, सॉरी, उसका आलोचनात्मक परीक्षण करना है। तो भारत के अंदर में जो शिल्प स्मारकीय नगरों के तौर पे इनको जाना गया, शिल्प स्मारकीय नगर, जहाँ पे स्मारक बनाए गए, शिल्प स्मारकीय नगरों के तौर पे जाना गया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे क्या जाता है, सार्वजनिक भवनों का संरक्षण के रूप में निर्माण किया गया। सार्वजनिक जो भवन थे उनका संरक्षण के लिए अंग्रेजों द्वारा अलग अलग तरह का पुनर्निर्माण जैसी संरचना स्टार्ट की गई, सुविधाएं स्टार्ट की गई, ठीक है। जैसे जो प्राचीन भवन थे या सार्वजनिक भवन थे उनके संरक्षण के लिए, रख रखाव के लिए अलग अलग तरह की कमेटियाँ बनाई गई, उनका निर्माण किया गया, पुनर्निर्माण किया गया, जहाँ पे जो क्षतिग्रस्त हो चुके थे उनका निर्माण किया गया, ठीक है। सामान्य कामकाजी भवनों का भी निर्माण किया गया, जो अलग अलग तरह के भवन थे उनका निर्माण करना स्टार्ट किया गया। कुछ भवन के पश्चात में आदर्श और उल्लेखित रोमन साम्राज्य के आदर्शों के तर्ज पर वैभव भवनों का निर्माण किया गया, ठीक है। जो रोमन साम्राज्य था उसके तर्ज पर कि किस तरह से वहाँ पर निर्माण किया गया था भवनों का, किस तरह से भवन बनाए गए थे, उसके तर्ज पर यहाँ पर भवनों का निर्माण किया गया। वास्तुकला और नगर नियोजन पद्धति का हमें यहाँ पे मिश्रण देखने के लिए मिलता है, जो औपनिवेशिक खास औपनिवेशिक शासन के काल का इम्पैक्ट वहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। नगर विन्यास ऐसी पद्धति थी जिसमें भवन और उनके विन्यास औपनिवेशिक शासन की प्रकृति को अभिव्यक्त करते हुए हमें नगरों के ऊपर में देखने के लिए मिल जाता है। औपनिवेशिक शासन का निर्माण जो शासित जनसंख्या को प्रभावित करने के लिए हुआ था, किस तरह से जो नगर निर्माण किया जा रहा था, जिस तरह से जो जनसंख्या थी उसको इम्पैक्ट डालने के लिए ये भवनों का निर्माण किया गया। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो कार्यात्मक इमारतें बनाई गई, जिसमें इमारतों के जरिए सांस्कृतिक शुद्धता का शुद्धता देखने के लिए मिलता है। किस तरह से अलग अलग कल्चर्स को अलग अलग जो कल्चर थे उनको दिखाया गया, शुद्धता कल्चर की शुद्धता को दिखाया गया, वो यहाँ पे देखने के लिए हमें मिल जाता है। वास्तुकला संबंधित रूपक के माध्यम से, रूपकों के माध्यम से विभिन्न अस्मिता सशक्त रूप में प्रकट की गई। कहने का मतलब नॉर्मली है ना कि जो आंदोलन जिस जिस जगह पे आंदोलन हुए उन स्थलों के रूप में औपनिवेशिक नगर किस प्रकार से बने, किस प्रकार से नगर बनते चले गए, यहाँ पे हमें ये डिफाइन करना है। तो अंग्रेजों ने क्या किया, जो भी नगर बने आंदोलन जिस जगह पे हो रहा था तो वहाँ पे ज़्यादातर नगरों का निर्माण करना स्टार्ट किया गया, लोगों को लुभाने के लिए भी, क्योंकि वहाँ की जनसंख्या बढ़ रही तो लोग ज़्यादा मात्रा में विस्थापित हो रहे थे। ठीक है, तो नगरों का निर्माण दो भागों में किया गया, ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ अपने लिए निर्माण कर रहे थे, तो जो वहाँ के लोग थे उनके लिए भी नगरों का निर्माण किया गया। आपने एक टॉपिक पढ़ा होगा ट्वेल्थ के अंदर में, जिसमें जो नगर होते थे कोलकाता के नगर, दो ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन के तौर पर जाने जाते थे, जिसमें दो नगरों को टोटल दो भागों में बांट दिया जाता था। एक टाउन टाउन था जो व्हाइट टाउन कहा जाता था, जो अंग्रेजों का था, दूसरा ब्लैक टाउन कहा जाता था। आपने मर्द मूवी देखी होगी ना, तो उसके अंदर में एक तरफ में महल होता था, दूसरी तरफ में दीवार खड़ी करके झुग्गी पूरी होती थी, जिस झुग्गी को हटाने के लिए वो वर्क करते थे। ठीक है, तो वो पूरा जो मूवी है वो एक तरह से आप ये मान के चलो ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन के कॉन्सेप्ट के ऊपर में ही बनाया गया है। ठीक है, तो इस तरह से नगरों का निर्माण हुआ। सार्वजनिक जो नगर होते तो उसके रख रखाव के लिए अलग तरह की कमेटी का निर्माण किया गया। उसके अंदर में सांस्कृतिक जो उपयोग था, जो अलग अलग तरह की संस्कृति है, धरोहर है, उसका भी वहाँ पे साक्ष्य देखने के लिए मिलता है, उसका किस तरह से यूज़ किया गया ये हमें समझ में आता है। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय जैसी चीज़ें जो अलग अलग तरह के गवर्नमेंट हाउस होते थे, टाउन हॉल होते थे, ठीक है, तो अलग अलग तरह की चीज़ों का भी वहाँ पर निर्माण किया गया। और श्वेत जनसंख्या और अश्वेत जनसंख्या के तौर पर भी यहाँ पे इसको देखा गया, इसके ऊपर में भी ये चीज़ें की गई। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा आठवां क्वेश्चन इस तरह से एंड हो जाएगा। नॉर्मल आपको औपनिवेशिक नगर के बारे में बताना है। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ पे हम बात कर रहे हैं नगरों से संबंधित आधुनिकता के लक्षण की चर्चा कीजिए। किस तरह के जो आधुनिकता नगर, मतलब नगरों के संबंध में जो आधुनिकता थे किस प्रकार का था, क्या चीज़ें थी, उसके बारे में हम बात करें तो जो आधुनिक शहर होते थे वो पूंजीवादी नौकरशाही और तार्किक और सहकारी विकास के तौर पर माना गया। मतलब आधुनिक नगर के अंदर में क्या है, एक नौकरशाही व्यवस्था जहाँ पे कलेक्टर, आईएएस, आईपीएस ऑफिसर हो, नौकरशाही व्यवस्था से लैस हो, उसके तौर पे यहाँ पे हम माने कि भाई आधुनिक नगर है, नौकरशाही व्यवस्था हो पूरा वहाँ पे ये चीज़ें। साथ में यहाँ पे हम देख के चलते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था हो, जहाँ पे व्यापार का पूरा स्वरूप हो, पूंजीवादी, पूंजीवादी से ही व्यापार होगा ना, तो उसका भी हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, यहाँ पे हम बात करते हैं तो भौतिक परिवर्तन, औद्योगिक परिवर्तन, प्रिंट पूंजीवादी, मल मल के सीवेज और स्वच्छता का मतलब जो अगर हम आधुनिक नगर की कल्पना करते हैं तो बड़ी बड़ी इमारतों के साथ साथ में क्या होना चाहिए, उसके अंदर में जो आर्थिक भौतिक परिवर्तन था वो भी हमें देखने के लिए मिलना चाहिए, औद्योगिक परिवर्तन हमें देखने के लिए मिलना चाहिए, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज भी होना चाहिए, प्रिंट की सुविधा होनी चाहिए, जहाँ पे अखबार अखबार जो भी प्रिंट की सुविधा होती है वो भी होनी चाहिए। पूंजीवादी के द्वारा जो जैसे नगर बना लिया आपने, बड़े बड़ी इमारतें बन गई, तो उसकी स्वच्छता के लिए क्या करोगे, सीवेज सिस्टम, जो नाली बनाना, सीवेज बनाना, ठीक है, स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना, स्वच्छता व्यवस्था का सूचक मानना, इन सब चीज़ों के ऊपर में भी जोर दिया गया। आप दिल्ली के अगर आप मान लो आप नॉर्थ दिल्ली में रहते हो, सेंट्रल दिल्ली में रहते हो, तो आपको लगेगा यार क्या दिल्ली है, ये तो कूड़े कबाड़ा वाला एरिया है, पूरे आसपास में झुग्गी झोपड़ी, गरीबों का पूरा शहर। पर वहीं पर आप साउथ दिल्ली जाते हो तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, ठीक है, पूरी बिल्डिंग से बीच में हरियाली भरी पड़ी, पेड़ पौधे पूरा भरा पड़ा, ठीक है। तो उसके बाद आपको लगे कि हाँ आप दिल्ली के अंदर में हो, ठीक है। तो वो चीज़ें किस तरह से बना, स्वच्छता उसको डिफाइन करता है कि वो चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आधुनिक नगर का मतलब वो दिल्ली को जो आप नॉर्थ दिल्ली में घूमोगे तो उसको आप दिल्ली मान ही नहीं सकते, आपको लगेगा बिहार यूपी के अंदर में घूम रहे हो, ठीक है, आप अभी भी गाँव में, क्योंकि हर घर के अंदर में हर दो घर के बाद ना यहाँ पे तीन चार बिहारी मिल जाएंगे आपको, या तीन चार यूपी वाले मिल जाएंगे, या अलग अलग जगह के मिल जाएंगे। तो इस तरह से तो वो पूरा बहुत ज़्यादा कॉमन, मतलब मिडिल क्लास फैमिली से भरा पड़ा, ठीक है। पर वहीं पर आप साउथ दिल्ली में जाते हो तो सब कुछ अलग देखने के लिए मिलेगा। तो ये चीज़ों का इम्पैक्ट भी यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है। तो किस तरह से नगरों का निर्माण हुआ, नगरों का निर्माण करते समय किस चीज़ का ध्यान रखा गया, आधुनिक नगर के अंदर में संग्रहालय निर्माण किया गया, सार्वजनिक जगह का निर्माण किया गया, पुस्तकालयों का निर्माण किया गया, स्वैच्छिक स्थानों के तौर पर व्यक्तिगत और प्रशासनिक तार्किक की नई समझ भी लोगों के अंदर में जुड़ती चली गई कि भैया ये चीज़ बन रही है तो इसका हमें क्या करना है, ध्यान रखना है, साफ सफाई करनी है। फैक्ट्रियाँ व्यापारिक क्रम के अंदर में निर्माण करी, व्यापारिक फर्मों का निर्माण किया गया, पश्चिमी शिक्षा प्राप्त के लिए स्थानीय जो संस्था होती थी उसका निर्माण किया गया, नृत्य जातीय रूप में विभिन्न प्रवासी समुदाय को विकसित छपाई और सहयोग सहयोगात्मक संस्कृति के साथ में जोड़ा गया, उसके उपयोग और मनोरंजन के लिए नए स्वरूपों का विकसित किया गया, ठीक है। तो ये भी चीज़ें रखी गई। जैसे अब जो आदिवासी लोग थे जो जंगलों में रहते थे उनको धीरे धीरे घर लाया गया, उनको नौकरी दी गई, भाई उनके लिए प्रिंट जैसी सुविधाएं लाई गई जिससे वो भी नॉलेज ले सकें, वो भी उनको ज्ञान अर्जित कर सके, इन सब चीज़ों के ऊपर में भी जोर दिया गया। तो ये आधुनिक नगर के तौर पर जाने गए, ठीक है। साथ ही जो शहर के अंदर में जो उपभोक्ता थे वो उपभोक्ता के रूप में किस तरह से नगर था, किस तरह से चीज़ें थी, कितने ज़्यादा उपभोक्ता की मात्रा थी, पैदावार की जरूरत किस प्रकार का था, उसके हिसाब से भी नगरों को विकसित करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। तो यहाँ पे आधुनिक नगर के आपको लक्षण क्या है, किस तरह से आधुनिक नगर हो सकता है, वो आपको यहाँ पे बता के बताना है, ठीक है। समझ में आता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे एक क्वेश्चन पर एंड होता है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड फ्रेंड एक लास्ट रिक्वेस्ट आप सभी दोस्तों से आप यही रहने वाला है कि हमारे The e nub channel को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्राइब, जब आप एक बार सब्सक्राइब करते हो, लाइक करते हो, शेयर करते हो, तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि यार हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। और उस मोटिवेशन के कारण से हम और अच्छी वीडियो बना पाते हैं और अच्छे से मेहनत कर पाते हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करें। एंड अगर आपने अभी तक हमारे The e nub का मेंबरशिप नहीं लिया है तो मेंबरशिप जरूर लें। फिफ्टी नाइन रुपीज़ का मेंबरशिप है, ठीक है, जिसमें आप एक बार मेंबरशिप लेते हो तो आप वन मंथ के लिए The e nub की सारी वीडियोस को एक्सेस कर पाओगे। और मेंबरशिप प्रोग्राम के तहत ओनली The e nub के ऊपर में अभी सिर्फ आठ से नौ वीडियोस को डाला गया है, ठीक है। आने वाले समय के अंदर में और भी वीडियोस को इसके अंदर में ऐड किया जाएगा, तो उसके लिए आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा, ठीक है। तो The e nub का मेंबरशिप जरूर लें, जिससे आप The e nub की सारी वीडियोस को एक्सेस कर पाएंगे और अच्छे नंबर ला पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो एंड होता है। जो दसवां क्वेश्चन रहेगा हमारा वो टिप्पणी बेस का है, जिसको मैं नहीं करवाऊंगा, आपको खुद कर लेना है, ठीक है। तो आप इजीली कर सकते हो।
तो यहाँ पे हम वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.